हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। तो अभी तक हमने जो वर्णमाला पढ़ी है, I think आपको वो अच्छे से समझ में आई होगी। मेरी तरफ से बहुत विस्तार से वर्णमाला पढ़ाई जा रही है। तो आप चूँकि ये सभी कंपटीशन एग्ज़ाम के लिए है, इसलिए आपको जिस लेवल तक पढ़ना है आप पढ़ सकते हो। इसमें सभी लेवल को एक्सप्लेन किया गया है। एसआई हो, संविदा हो, संविदा वर्ग एक हो, दो हो, तीन हो, इन सभी के लिए वर्णमाला को हमने विस्तार से पढ़ा है। तो आगे हम वर्णमाला को कंटिन्यू करते हुए देखें अंतस्थ व्यंजन। तो वे व्यंजन जो स्पर्श व्यंजन एवं ऊष्म व्यंजन के बीच स्थित होते हैं, अंतस्थ व्यंजन कहलाते हैं। इसका मतलब क्या है, आप पिछले वीडियोस में देख रख सकते हैं कि हमने स्पर्श व्यंजन पहले रखा स्वर की व्यंजन के वर्गीकरण में, then हमने उसके अंतस्थ व्यंजन रखा, then उसके बाद हमने ऊष्म व्यंजन रखा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि अंतस्थ व्यंजन हमारे स्पर्श व्यंजन एवं ऊष्म व्यंजन के बीच में स्थित हैं, इसीलिए इन्हें हम कहते हैं अंतस्थ व्यंजन। चूँकि इनका उच्चारण स्वर एवं व्यंजन के बीच स्थित है, इस कारण भी इन्हें हम अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। इनकी संख्या चार है, या, र, ल, व। अंतस्थ व्यंजन में से हमारे बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस निकल कर आते हैं। जैसे कि आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, निम्नलिखित में अर्धस्वर क्या है? तो या और वा को हमने अर्धस्वर में रखा हुआ है। आप देखें कि इनको अर्धस्वर क्यों कहा जाता है। या और वा कभी स्वर की भांति कार्य करते हैं और कभी व्यंजन की भांति। जैसे कि आप यहाँ उदाहरण लिखे हुए हैं, गई और गई। जब हम पहले वाले गई का उच्चारण करते हैं तब हमारा इसमें व्यंजन का उच्चारण आता है, जबकि गई में उच्चारण में हमारा या ही आएगा, लेकिन ये किसकी भांति काम कर रहा है? स्वर की भांति। इसी तरीके से आप कोआ में देखिए, जब हम कोआ में वा का उच्चारण लेकर चल रहे हैं तो हमारा ये वा व्यंजन की भांति कार्य कर रहा है। जब कोआ बोला हमने तो उच्चारण हमारा वा का आ रहा है, लेकिन ये किस तरीके से काम कर रहा है? हमारा स्वर की तरीके से। इसलिए या और वा को हम अर्ध स्वर कहते हैं।
एक तरीके से तो आपको ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, निम्नलिखित में से अर्ध स्वर क्या है, या, वा, दोनों या कोई नहीं। तो यहाँ पर आपको पता है या और वा दोनों ही हमारे अर्ध स्वर हैं, इसलिए हमारा ऑप्शन होगा सी। एक डिफरेंट तरीके से जो हमारा क्वेश्चन पूछा जाता है उसमें पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में कौन से हमारे अर्ध स्वर हैं। वहाँ पर आपको या और व नहीं दिया जाता। उस समय आपके क्वेश्चन में जो ऑप्शन होते हैं वो होते हैं स्पर्श व्यंजन, ऊष्म व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और एक कोई और संयुक्त व्यंजन। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत ही हमारे क्या आ रहे हैं, या और वा, इसीलिए इसका जो आंसर होगा वो होगा हमारा अंतस्थ व्यंजन। तो दोनों में से किसी भी तरीके से आपसे क्वेश्चन आए, आपको अर्ध स्वर या और वा को या फिर अंतस्थ स्वर को कहना है। नेक्स्ट हम देखते हैं ला। ला को हमने पार्श्विक व्यंजन कहा है। एक ये जो हमने डायग्राम बनाया हुआ है इसके द्वारा आप देखिए कि जब हम ला का उच्चारण करते हैं तो हमारी जो वायु जो मुख से बाहर निकल रही है वो जीभ के पार्श्व से निकल जाती है। ये जो डॉट डॉट के द्वारा मैंने दर्शाया हुआ है ये वायु निकलते हुए दर्शाया हुआ है। अर्थात ला के उच्चारण में हमारी जीभ के पार्श्व से वायु बाहर निकलती है, इसलिए ला को हमने क्या बोला है, पार्श्विक व्यंजन। देन हम देखते हैं रा। रा को हम लुंठित व्यंजन या प्रकंपित व्यंजन भी कहते हैं। इसका उच्चारण किस तरीके से होता है, ये हमारी जीभ है। जब हम रा का उच्चारण करते हैं तो जीभ हमारी ऊपर जाती है, मूर्धा को स्पर्श करती है और इस तरीके से लुढ़क लुढ़क कर नीचे आती है। क्योंकि ये इसमें जीभ हमारी लुढ़क लुढ़क कर नीचे आ रही है, इसलिए हमने इसे क्या कह दिया, लुंठित व्यंजन। जब ये इस तरीके से जीभ नीचे लुढ़क रही है तो आप यहाँ पर साइन देखिए, इस तरीके का साइन बन रहा है और ये साइन हमारा किसमें आता है, कंपन। जब भी कोई कंपन होता है तो इस तरीके से ये हमारा साइन आता है, इसलिए रा को हम क्या कहते हैं, प्रकंपित व्यंजन। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इसमें से हमारे आते हैं कि निम्नलिखित में से पार्श्विक व्यंजन कौन सा है, तो ला आपका आंसर होगा। निम्नलिखित में से लुंठित व्यंजन कौन सा है, तो आपका र आंसर होगा। देन हम यहाँ पर यदि सघोष और अघोष की बात करें तो अंतस्थ व्यंजन स्वर के ही समान सघोष और अल्प प्राण हैं। हमारे सभी स्वर सघोष और अल्प प्राण थे, उसी तरीके से हमारे अंतस्थ व्यंजन भी सघोष और अल्प प्राण हैं।
नेक्स्ट हम देखते हैं ऊष्म या संघर्षी व्यंजन। तो ऊष्म या संघर्षी व्यंजन ये किस तरीके से होते हैं हमारे? जब हमारे फेफड़ों से वायु बाहर निकलती है और विभिन्न स्थानों पर घर्षण करती है, क्या करती है? घर्षण करती है। तो आप अपने हाथों को रगड़ कर देखिए, जब ये दोनों हाथों को रगड़ते हैं तो बहुत कम समय में ही हमारे हाथों में से ऊष्मा पैदा होने लगती है। तो इसी तरीके से जब ये व्यंजन किसी विशेष स्थान पर रगड़ करते हुए या घर्षण करते हुए निकलते हैं तो इनसे क्या पैदा होती है? ऊष्मा पैदा होती है। इसलिए इन्हें हम क्या कहते हैं? ऊष्म व्यंजन। और चूँकि ये घर्षण करते हुए निकलते हैं इसलिए इन्हें हम कहते हैं संघर्षी व्यंजन। इनकी संख्या चार है। तो ऊष्म व्यंजन की भी संख्या हमारी चार है, अंतस्थ व्यंजन की भी संख्या हमारी चार है, संयुक्त स्वर की संख्या भी हमारी चार है, संयुक्त व्यंजन की भी संख्या हमारी चार है। तो अधिकांशतः आप देखिए आपका आंसर चार निकल कर आ रहा है। अब हमारे ऊष्म व्यंजन कौन कौन से हैं? श, स स, हा, ये चारों हमारे ऊष्म व्यंजन हैं। इस शा को हम कहते हैं तालव्य सा, क्योंकि इसका उच्चारण स्थान हमारा तालव्य है। इस शा को हम कहते हैं मूर्धन्य सा, इस सा को कहते हैं दंत सा। तो ये तीनों सा का हमारा उच्चारण स्थान है। जब हम हा का उच्चारण स्थान लेकर चलते हैं तो आप देखें इसमें नोट्स में मैंने तीन शब्द लिखे हुए हैं, कंठ, स्वर यंत्रीय और काकल्य। तो इसको हम किस तरीके से समझेंगे? यहाँ जो हमें डायग्राम दिखाई दे रहा है उसमें हमारा कंठ, स्वरयंत्री और काकल्य लिखा हुआ दिख रहा है। तो कंठ आप सभी लोग जानते हैं, कंठ में ही हमारा एक होता है जिसे हम इंग्लिश में लैरिंग्स या हिंदी में स्वर यंत्र कहते हैं। इस स्वर यंत्र के नीचे जो छोटा सा स्थान होता है उसे काकल्य कहते हैं। तो हा की यदि आपसे एग्जैक्ट पोजीशन पूछी जाए तो पहली प्रायोरिटी आपको काकल्य देना है, देन आपको स्वर यंत्री देना है और उसके बाद आपको कंठ। मतलब हा का हमारा जो उच्चारण है वो काकल्य से या फिर स्वर यंत्रीय से या फिर कंठ, तीनों ही आंसर हमारे सही हैं। देन हमने यहाँ पर लिखा हुआ है कि तीनों सा जो हैं वो हमारे अघोष महाप्राण हैं। अभी हमने पिछले नोट्स में देखा कि अंतस्थ व्यंजन हमारे क्या थे? सघोष और महाप्रा अल्प प्राण सघोष और अल्प प्राण जबकि हमारे ये तीनों सा क्या हैं? अघोष, महाप्राण। अर्थात आप इसको कैसे याद करेंगे कि अंतस्थ व्यंजन का हमें उल्टा याद करना है। अंतस्थ व्यंजन हमारे सघोष और अल्प प्राण थे और ऊष्म व्यंजन में तीनों सा हमारे अघोष और महाप्राण हैं। सिर्फ जो हा है वो हमारा सघोष भी है और महाप्राण भी है। अर्थात हा के उच्चारण में स्वर यंत्रियों में कंपन भी होता है और इनको बोलने में मुख से अधिक वायु भी बाहर निकलती है। नेक्स्ट हम देखते हैं उत्क्षिप्त या द्विगुण या विकसित ध्वनियाँ। तो पहले हम इनको देखते हैं कि उत्क्षिप्त क्यों कहते हैं, विकसित क्यों कहते हैं या द्विगुण क्यों कहते हैं। चूंकि ये संख्या में दो हैं, अड़ा और अड़ा, अड़ा और अड़ा, ये संख्या में हमारे दो हैं, इसलिए इन्हें हमने क्या नाम दिया हुआ है? द्विगुण व्यंजन। जब हम इनका उच्चारण करते हैं तो जीभ हमारी ऊपर की तरफ जाती है, मूर्धा को स्पर्श करती है और झटके के साथ नीचे आती है। देखें दोस्तों, जब हमने रा का उच्चारण पढ़ा था तो उसमें जीभ हमारी कैसे आ रही थी? लुढ़क लुढ़क कर नीचे आ रही थी। जबकि उत्क्षिप्त व्यंजन के उच्चारण में हमारी जीभ किस तरीके से नीचे आ रही है? झटके के साथ नीचे आ रही है। उत्क्षिप्त का अर्थ होता है उत माने ऊपर, क्षिप्त माने झटके के साथ नीचे आना। अर्थात उत्क्षिप्त के उच्चारण में हमारी जीभ ऊपर जाकर झटके के साथ नीचे आती है, इसलिए इन्हें हम कहते हैं उत्क्षिप्त व्यंजन। इन्हें विकसित ध्वनियाँ क्यों कहा गया है? तो जब हम साहित्य पढ़ते हैं तो साहित्य में हमारा पहल जो काल विभाजन आता है उसमें पहला काल विभाजन हमारा आदिकाल है। तो चूंकि इन दोनों व्यंजनों का जो विकास हुआ है वो आदिकाल में आकर हुआ है, इसलिए इन्हें हम क्या कहते हैं? विकसित ध्वनियाँ। तो दोस्तों, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा इसी पर आप कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। आप लोगों का जो मुझे सपोर्ट मिल रहा है उस सभी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।